बिस्मिल्लाहिर्वाह्मानी रॉख्मीन सुभावु अलिहिवालीवसल्दम उम्हें आप से बखेयर से होंगे और जो नया आया है उससे पहले रिक्वेस्ट है कि पहले सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाते कि जो भी इस कोर्स की जो भी विडियो होगी और जो भी फीचर में जो भी विडियो आने मोदी होगी आपको उसका रोतिफिकेशन मिलता रहेगा आईये जो आज हमारा टाइम मेनेजमेंट का चबुदमा पार्ट है इसको सुनते हैं इसका हैडिंग है समय खरीदना सीखे अब इसको कैसे करें कि आपके लिए कौनसी चीज ज्यादा महत्रपूर है आपके लिए कौनसी चीज से ज्यादा इंपोर्टन है समय याधन आपके ज़ादा इमपोर्टन किया है समय आपका गषै आपके थैसे आप इन दोने में से किसी बचाने की ज़यादा कोशिश करते हैं आप पैशेंजर ट्रेड से यातरा करना पसंद करते हैं यदो सुपरवांश ट्रेम से गीशेंजर लोग पैसेंजर ट्रेम से इंप ज्याधर沏 कम लगता है पैसेंजर ट्रेंड की यात्रा में समय जादा लगता है लेकिन रिटायर लोगों को आम तोर पर समय की कोई कमी महसूस नहीं होती उनके पास समय ही समय होता है दुसरी और व्यस्त लोग यह आप जो बड़े हैं तो मुझे बुरा नम आने जो लिखाया में वह समय को नहीं कि तो यह कि आप अपने समय को जादा महत्तव नहीं देते हैं जो लोग समय को ज़्यादा एहमियत देते हैं महत्वपुण मानते हैं वे समय बचाने की भर भर पूर कोशिश करते रहते हैं एक तरह से कहा जाये तो वे समय को खरीद लेते हैं इस अध्यायन के पारम में दी गई चीनी सुकूती में कहा गया है कि समय को नहीं खरीदा जा सकता लेकिन यकीन माने आप समय खरीद सकते हैं कंपनी के मालिक यही तो करते हैं जरा सोचे कंपनी का कोई मालिक प्रोडिक का उतवादन नहीं करता है और उसको उसको डिजाइन करता है और कुछ तोड़ी ना बनाता हुगा उसने, समU please, इनके किसी और को दिया उसने बनाया, उस बंदे ने इस कंपणी के मालिके ले काम की उसका वित्रर नहीं करता, उसका प्रभध नहीं करता उसे नहीं बेचता, लेकिन मुनाफ़ा उसी बहुता है कमपनी का मालिक कर्मचारियों को तनुखा देकर उनसे अपना मन चाहा काम करवाता है। दूसरे शब्दों में कमपनी का मालिक दूसरों का समय खरीद लेता है। यही हुची है। तो यह हुता है समय खरीदने का एक तरीका है। यदि आप समय बचाना चाहते हैं तो आप भी समय को सरवर्शेश्च उप्योग के इस चबुद में सिध्धात, यही हमारा चबुद में फॉर्मूला है। इसका पालन करें, इस पे अमल करें, समय खरीदना सीखें। देखिए खंड एक में आप यह पता लगा चुके हैं कि हमारे फिर्स्ट पार्ट में पता लगा चुके हैं कि आपके एक खंड का मुल्यत इतना है। यह अगर वह रोजाना आठ गंटे काम करता है, तो एक गंटे का उसको 100 रुपे मिल रहा है। अगर वह एक गंटे अपना बरबात कर रहा है, रोजाना यह गंटे से जादा बरबात कर रहा है, तो उसको रोजाना इतना नुक्सान हो रहा है, अपको समय का मुल्य सो रुपे बताया था, अब इस उदाहरन पर आप समय खरीदने का निवने ले सकते हैं, एक उदाहरन देखे आपको बिजली का बिल जमा करन है जिस के लिए एक मिसाल के तौपईभा समझाए साकता ही जिसके लिए आने जाने और लाइन में खड़े होने के ते दी खंटे जाएंगे चीनि और अपको मुज़दे का समय लघचा पर या दूगंडे का भी समय लग सकता जिあと 258 इंड आपको क्या करना चाहे आपके एक घंडे का मुल्य 100 रुपे है, आपको आने जाने में बिजली का बीफ रने में 1.5 घंटा चला जाएगा, आपका 1.5 घंटा जाएगा तो आपके एजन्ट मिला या फिर आपके अलागे में आपके एडिये में कोई शॉप है, मोबाइल वाला है, मनी ट्रांसफर वा आपके लिए 1.5 घंडे का मूली 150 रुपे है, इसलिए अगर कोई वो काम इनके जो आपका बिजली भरने का काम था, जो आपका 1.5 घंडे में हो सकता है, पर आपके 20 रुपे में करने को तयार है, तो आपको खुशी-खुशी हां कर देना चाहिए, क्यों? क्योंकि आपके 1 आपका 1.5 घंड़ा बच गया, प्लस आपका बिल भर गया, आपको एक से तुशी के तो मिले ही न, अगर आप मतलब समझो कि अगर आपके आने जोने में 1.5 घंड़ा बचुशी हां कर देना चाहिए, क्योंकि आपका समय इस से बहुत ज्यादा कीमती है, इस तरह पेसे दे ज्यूदु की आउट शॉकिंग की निती किसी जिद्दान पर आदारी थे, अमेरिकी कंपनिया पेसे देकर अपना काम भरती कंपियों से सस्ते में करवाती है और अपना कीमती समय बचाती है, यह डेटलिंग का काम सोपने से अलग बाद है, डेलिगेटिंग में आप समय ब स्थनों को सोपते हैं, यह डेनिका आपको किसी जोट शोपते हैं, जबकि समय खरी दिते हैं, आप महत्वकुन बाहरी लोगों से करवाते हैं, यदि आपके एक गंटे का मुल्य सो रुपे हैं और सामने वाला आपका एक गंटे का काम 10 रुपे में कर रहा है, तो समझदार इसी में हैं कि आप उस से वो काम करवा ले ताकि आप उस बचे हुए समय से ज्यादा उप्योगी और मुल्यवान काम कर सके उनीस सदी के मशूर प्रफ्टुति विग्यानिक लूइस अगासी को नियमित रूप से भासर देने के लिए बुलाया जाता था यह एक मशूर विग बहुत खी इंपर्णन काम कर रहे हैं इसलिए जिसकी वजह से उन्हें उनके पास समय नहीं था वक्त नहीं था जब एक आयो जट ने यानि किसी ने कोई और मतलब किसी ने कोई फंक्शन और नाइस किया था इसमें उन्हें भासर देने के लिए लेक्च्छ देने के लिए इन्वाइट किया, तो उन्होंने इंकार कर दिया, आयो जीक ने इनके जिसने उस function को organize किया था, उसने जोर देते हुए कहा कि भासर के बदले में वो उन्हें पेसे दे देगा, ये सुनकर आगासी आग बबुला हो गए, ये वो जो गया लिक्ते हो गुसा हो गए, और बोले मुझे नहीं दिगा सकता, मैं पेसे कमाने के लिए अपना समय बरबाद नहीं कर सकता, ये ही चीज़ समझने वाली है, आत्म निरभर लोगों को समय खरीदने में बड़ी दिक्कत आती, क्योंकि वे हर काम खुद करना चाहते हैं, कंजूस लोगों को भी इससे समस्या होती ह वे पेसे बचाने के चक्कर में खुद ही छोटे-छोटे काम करना चाहते हैं, भले ही इस चक्कर में उन्हें बड़े और जादा इंपोर्टेंट काम ना हो पाए, इसका एक रोंचक उधारन ने के लिए बहुत ही लतीफा संधिया ये उर्दु में बोले तो लतीफा, इसेंपल, मिसाल जो आप समझें, क्या आपने कभी सोचा है साडी की दुकान पर अब शायद किसी लेडिस को पुरा लगे है, तो माफी चाहूं, लेकिन या एक मिसाल के पर पर यही समझाएगा, तो आपको वही बता रहा हूं, क्या आप कभी सोचा है कि साडी की दुकान पुरुष मौल भाव क्यों नहीं करते जादा, और महिला गंटों तक मौल भाव क्यों करती है, वैसे तो इसके कई कारण है, लेकिन इसका प्रमुख कारण है समय, उमवन पुरुष के पास समय की कमी होती है, जबकि महिला तिलनात्मत रुप से फुर्सत में होती है, कामियाब हो जाते हैं, तो आप दरहसल गहाटे पे रहते हैं, वास्ताव में आपका पीस रुपे का फाइदा नहीं हो, अबल के ऐसे रुपे का दूस्ताद हो गया, तो यह इस मिसाल के दूर्प संजाए गया है, यह बहुत सारी इसी चीज़े होती ही, जो आप अपने पन को इसी ओर के वश्त करें, आपके वटरिटे करें आपने मादेज़ करें, इस काम को हश SIMیک Mins whoD, यह पनेज़ करें अपने वत को खुछी करें। तो अस्तल किसी और को फाइद के उत्स mijn आपने फटरिद करें। अब लग वे जा उटे ब्रांचिस फ़नना शुरू करें किसी और को अपने स्टाफ में रखें किसी को किसी के हैं मतलब काम और सोफे उसको उसके काम की पगार देदे आप इसका जो हो फर्मिशन मगेरा उसका उसको कुछ देखें करवाने की कोशिश करें इससे आपका बिसन इस तरह के छोटे बिसनेस को बड़ा केसे चाहिए तो बहुत सारे ईट्यूबर करते ही हैं तो फिरी में इंशालला में वक्त मिला तो इसके उपर भी काफी बनने की कोशिश करूँगा तो मित ना तो आए अपको अच्छा लगा होगा सारी वीडियो माश्यालला काफी दि इसलिए तो मित करता हूं कि आपको अच्छा लग रहा होगा समझ रहे होंगे मेरी सिच्वेशन को तो अभी जो भी नए आए उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें और जादो से जज़ादा शेयर करने में पुशिश करें लाइक करें लाइक करें करें अखर में यार भी ते, स्लाम वालीकुम वरह्नति लाहित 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 ली इल्कातू, आलाभीस